Hello friends, welcome back to Pragati Mantra classes. My name is Shivangi Aggarwal and I am your mentor for upcoming TET examination. So students, जैसा कि हमारे CDP की लेक्चर सीरीज चल रही थी और आज हम एक नया टॉपिक शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है Learning curves, यानी कि अधिगम वक्र। तो सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि आखिर ये अधिगम वक्र होता क्या है, Learning curves होते क्या हैं, क्यों बनते हैं और आखिर इनकी रिप्रेजेंटेशन हम किस तरीके से करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम Learning curves को समझना चाहें तो लर्निंग कर्व क्या होते हैं हमारे एक तरह के, कि जिसमें हमें ये पता चलता है कि हम कितने ट्रायल्स या फिर हम कह सकते हैं कि हमें कितना ट्रायल या फिर कितना टाइम लग रहा है किसी भी चीज़ को लर्न करने के लिए, किसी भी चीज़ को सीखने के लिए हमें कितने प्रयास करने पड़ रहे हैं या कितने हम कह सकते हैं कितना समय लग रहा है। जब इसी रिलेशन को हमने क्या करा, एक ग्राफिकल माध्यम से हमने इसको दर्शाने की कोशिश करी, तो उसी चीज़ को हमने क्या बोला, Learning curves यानी कि अधिगम वक्र। तो अब ये जो लर्निंग वक्र हैं ये हमारे कुछ टाइप्स के हो सकते हैं। जैसे कि हम अगर अपने खुद पे भी एक एग्जाम्पल लें कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं स्टूडेंट जिनको हम जब प्रयास करते हैं तो वो आसानी से हमें आती चली जाती है। मान लो कि मैंने थोड़ा सा प्रयास करा तो उसका कुछ पार्ट मैंने सीख लिया, मैंने ज़्यादा प्रयास करा तो मुझे वो चीज़ ज़्यादा आ गई। लेकिन वहीं पे कुछ चीज़ें हमारे पास ऐसी भी होंगी कि मैं उसमें प्रयास तो बहुत ज़्यादा कर पा रही कर रही हूँ, लेकिन मुझे वो चीज़ें उतनी जल्दी नहीं आ पा रही। जैसे कि जब हम लोग फर्स्ट टाइम ट्रिग्नोमेट्री के बारे में पढ़ते हैं या फर्स्ट टाइम जब हम लोग इलेवन ट्वेल्थ एकदम से टेंथ से जब हम इलेवेंथ में शिफ्ट होते हैं तो हमारा जो सिलेबस होता है एकदम से पूरा चेंज हो जाता है और हमें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। तो आप देखते हो कि उस टाइम पर आपको समय बहुत ज़्यादा लगता है लेकिन आप चीज़ें बहुत कम सीख पाते हो। इसी तरीके से कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिसमें हमें टाइम बहुत कम देना पड़ता है लेकिन हम बहुत आसानी से उनको सीख पा जाते हैं। तो उसी के बेसिस पे हमने अपने इन Learning curves को चार तरीके से डिवाइड करा, यानी कि क्लासीफाई करा। तो जिसमें से कि जो सबसे पहला हमारे पास कर्व आता है वो आता है curve of इक्वल रिटर्न्स। क्या नाम बताया मैंने इसका? Curve of इक्वल रिटर्न्स, यानी कि समान निष्पादन वक्र। अब देखो समान निष्पादन वक्र, इक्वल रिटर्न्स, समझ में आ रहा है हमें कि जितना हम ट्रायल करेंगे, जितना हम किसी चीज़ को समय देंगे, उतनी ही हमारी लर्निंग भी होती चली जाएगी। तो अगर मैं इसको दिखाना चाहूँ इस तरीके से ग्राफ पर, ठीक है, ये वाली जो हमारी एक्स एक्सिस से ध्यान रखिएगा, ये हमारी दिखाती है टाइम को या फिर हमारे ट्रायल्स को, ठीक है, जितना हम प्रयास कर रहे हैं, जितना हम समय दे रहे हैं। और ये जो एक्सिस है ये दिखाती है हमारी लर्निंग को, यानी कि हमारे अधिगम को।
अधिगम को। ये चीज़ हम ध्यान रखेंगे। अब क्योंकि हमें बता रहा है साफ साफ कि यहाँ पे इक्वल रिटर्न्स मिलेंगे, तो मतलब जैसे जैसे हमारी लर्निंग होती जाएगी वैसे वैसे जो हमारा ग्राफ है ये भी ऊपर की तरफ बढ़ता जाएगा। तो इसीलिए इसको हमने एक नाम से और जाना जिसको हम बोलते हैं linear, linear acceleration, acceleration curve. अब एक्सेलरेशन का मतलब क्या होता है यहाँ पे, किसी भी चीज़ का बढ़ना, ठीक है। जैसे कि हम लोग कहते हैं ना कि हम अपनी गाड़ी को एक्सेलरेट करते हैं, अपनी मोटरसाइकिल को कर सकते हैं, कार को कर सकते हैं, तो उसका मतलब क्या होता है कि जब हम अपनी स्पीड बढ़ाते हैं तो जैसे जैसे हमारा टाइम बढ़ रहा है वैसे वैसे हमारी लर्निंग भी बढ़ रही है। इसलिए हमने इसको क्या बोला, लीनियर एक्सेलरेशन, क्योंकि एक लाइन में सीधा बढ़ता जा रहा है इसलिए इसका नाम लीनियर एक्सेलरेशन हो गया। तो यहाँ से हमें साफ साफ ये बात समझ में आ रही है कि यहाँ पर हमारा प्रयास और हमारी लर्निंग जो है उनका जो रेशो है वो आपस में बराबर है। अब यहाँ से क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं तो ध्यान रखिएगा, आपको वो इन चारों में से अभी जो हम आगे जाके भी ग्राफ पढ़ने वाले हैं उनमें से आपको कोई भी ग्राफ दे देगा, आपसे पूछ सकता है कि भाई ये जो ग्राफ है ये कौन किस टाइप का ग्राफ है, ये जो ग्राफ है ये क्या शो कर रहा है, या फिर आपको एक ग्राफ दे दिया जाएगा और उसके नीचे चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे कि ये वाला जो ग्राफ है ये किसको दिखा रहा है, या फिर आपको हो सकता है कि चारों ग्राफ दे दिए जाएं, चारों नाम दे दिए जाएं, उनसे वो आपको मैचिंग भी करा ले। तो यहाँ पे ओवरऑल कहने की बात ये है कि आपको चारों ग्राफ्स के बारे में बहुत अच्छे से सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, तभी आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो ये था हमारे पास पहला ग्राफ लीनियर एक्सेलरेशन कर्व। इसी तरीके से अब हम चलते हैं अपने दूसरे ग्राफ की तरफ। तो आइए स्टूडेंट्स, अब हम समझते हैं अपने नेक्स्ट टाइप के ग्राफ को, जो कि है हमारा Curve of इंक्रीजिंग रिटर्न्स, या फिर जिसको हम बोलते हैं वर्धमान निष्पादन वक्र। इसको हम एक नाम से और जानते हैं जो कि है पॉजिटिव एक्सेलरेशन, पॉजिटिव एक्सेलरेशन कर्व। ठीक, अब देखो इस ग्राफ में जैसे कि आपको देखने से ही समझ में आ रहा है कि यहाँ पे जो हमारे ट्रायल्स हैं वो कम है, लेकिन जो हमारी लर्निंग है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा है। अब ये बात आती है कि इस टाइप का ग्राफ आपको कब देखने को मिलेगा, तो ध्यान रखिएगा इस टाइप के ग्राफ आपको जनरली तब देखने को मिलते हैं जब कोई डिफिकल्ट टॉपिक हमारे सामने होता है। क्यों? क्योंकि जब कोई डिफिकल्ट टॉपिक हमारे सामने क्या होता है तो हमें क्या होता है कि उसके बेसिक्स को सीखने में एक बार टाइम लगेगा, लेकिन अगर हमने जैसे ही उसके बेसिक्स को सीख लिया तो अब जो हमारी उस चैप्टर को पढ़ने की जो हमारे ट्रायल्स है, जो हमारा टाइम है वो धीरे धीरे कम होता जाएगा, हमारी लर्निंग इंक्रीज हो जाएगी। तो क्वेश्चन इस ग्राफ से पूछा जाता है जनरली कि वो कौन से टाइप का ग्राफ है जो कि आपका बनता है कि जब हमारा जो चैप्टर है वो टफ है या फिर जो चीज़ें हैं हमारी वो हमारे लिए एकदम न्यू होती हैं। तो अगर कोई चीज़ हमारे लिए एकदम न्यू है तो इस टाइप का जनरली जो आपको ग्राफ होता है वो देखने को मिलता है हमारी लर्निंग के लिए। और ध्यान रखिएगा, अभी आपके एक टेट एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, इस टाइप के ग्राफ को हम एक नाम से और जानते हैं जिसको हम बोलते हैं कॉन्केव, कॉन्केव कर्व। ठीक, और ध्यान रखिएगा इस टाइप का जो ग्राफ होता है ये जनरली देखने को मिलता है हमें ज़्यादातर टैलेंटेड स्टूडेंट्स में।
टैलेंटेड स्टूडेंट्स में। तो क्वेश्चन अब देखो कैसे आपसे घुमा के पूछा जा सकता है कि भाई एक बच्चा है जिसका जो आईक्यू है वो 110 से या 120 से अबव है, तो जनरली कौन सा लर्निंग ग्राफ आपको उस बच्चे के लिए देखने को मिलेगा। तो ध्यान रखिएगा उस बच्चे के लिए हमें हमेशा पॉजिटिव एक्सेलरेशन कर्व देखने को मिलता है, क्योंकि क्या होता है कि ऐसे बच्चों में कि बच्चों का जो ट्रायल्स होते हैं, जो बच्चों का समय होता है वो तो कम लगता है, लेकिन जो उनकी लर्निंग कैपेसिटी होती है एज कंपेरिजन टू टाइम वो बहुत ज़्यादा होती है। चलिए इसी तरीके से हम मूव करते हैं अपने थर्ड टाइप के ग्राफ की तरफ। तो अब हम देखते हैं अपने थर्ड टाइप का ग्राफ जिसको हम बोलते हैं कर्व ऑफ डिक्रीजिंग रिटर्न या फिर ह्रास निष्पादन वक्र या फिर नेगेटिव एक्सेलरेशन कर्व या फिर कॉन्वेक्स कर्व। अब देखो आपको ये नाम आपको एज इट इज़ याद करने पड़ेंगे, ठीक है। वैसे तो आपको ग्राफ को देख के भी काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे नेगेटिव एक्सेलरेशन कर्व कर्व हम क्यों बोल रहे हैं, कॉन्वेक्स कर्व क्यों बोल रहे हैं, डिक्रीजिंग रिटर्न क्यों बोल रहे हैं, ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। बस आप एक बार इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे और एक बार आप खुद से रिवाइज करेंगे नोट्स बना के, तो ये सब चीज़ें आपको क्लियर होती चली जाएंगी। अब बात आती है कि आखिर हमने इस कर्व को नेगेटिव एक्सेलरेशन कर्व क्यों बोला, किस टाइम पे कर्व बनता है। अब ध्यान रखिएगा ये वाला जो कर्व है ये आपका मोस्ट पॉपुलर कर्व है, मोस्ट पॉपुलर कर्व। क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा जो कर्व बनता है स्टूडेंट्स की लर्निंग के दौरान या हमारी भी किसी लर्निंग के दौरान, वो यही वाला कर्व बनता है। क्यों? देखो जब आप किसी नई चीज़ को सीखते हो तो आपके अंदर क्या होता है, उस चीज़ को लेके कोई ना कोई एक मोटिवेशन रहता है, ठीक है, आपको उसकी तरफ इंटरेस्ट रहता है कि अरे वाह हम कोई नई चीज़ सीखने जा रहे हैं, होता है ना। तो अब वही चीज़ यहाँ पे काम करती है। तो जैसे जैसे हमारा जो इंटरेस्ट होता है, जो हमारा उसको लेके मोटिवेशन होता है, जो हम कह सकते हैं क्यूरोसिटी होती है उस चीज़ को लेकर, वो बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से होता क्या है कि हम कम टाइम में बहुत ज़्यादा लर्निंग कर लेते हैं। लेकिन जैसे हमें पता चल जाता है कि भाई अब हमने उस चीज़ को सीख लिया है, है ना, अब हमने किसी काम को अगर हम सोच लें कि वो बिल्कुल अपने हाईएस्ट पॉइंट पर है, अब हम उसको अचीव करने जा रहे हैं, तो अब क्या होगा, ये जो हमारी लर्निंग होगी धीरे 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 टाइम के साथ कम होती चली जाएगी। मतलब अब हमारे जो प्रयास हैं वो ज़्यादा होते चले जाएंगे और जो हमारी लर्निंग है वो कहीं ना कहीं कम हो जाएगी। तो इसीलिए इस वक्र को हमने क्या बोला, नेगेटिव एक्सेलरेशन कर्व, क्योंकि हमें लास्ट में क्या देखने को मिलता है कि जो हमारी लर्निंग है वो टाइम के साथ, है ना, टाइम के साथ अगर हम कहें तो टाइम हमें कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा लग रहा है और लर्निंग हमारी बहुत कम हो रही है, इसीलिए हमने इस टाइप के ग्राफ को क्या बोला, नेगेटिव एक्सेलरेशन कर्व बोला। और जनरली जो सबसे ज़्यादा जो हमें कर्व देखने को मिलता है बच्चों की लर्निंग के दौरान, वो यही वाला कर्व देखने को मिलता है, जिसे हम कॉन्वेक्स कर्व के नाम से भी जानते हैं। तो इस कर्व को हम ध्यान रखेंगे। तो आपसे पूछा जाए कि मोस्ट पॉपुलर कर्व कौन सा है, सबसे ज़्यादा हम बात करें कि एवरेज स्टूडेंट्स में या बिलो एवरेज स्टूडेंट्स में भी ज़्यादातर जो हमें देखने को मिलता है वो यही वाला कर्व होता है। चलिए अब हम चलते हैं अपने लास्ट और सबसे इम्पॉर्टेंट कर्व की तरफ। देखिए स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं अपना लास्ट और फोर्थ टाइप का कर्व, जिसको हम बोलते हैं एस शेप कर्व या फिर कॉम्बिनेशन कर्व।
तो इस कर्व की खास बात क्या है कि स्टार्टिंग में तो ये कर्व आपको कैसा दिखेगा, पॉजिटिव एक्सेलरेशन कर्व की दिखेगा, और लास्ट में जाते जाते ये कर्व आपको दिख जाएगा नेगेटिव एक्सेलरेशन की तरह। अब ये कर्व इस तरीके से काम क्यों करता है, देखो स्टार्टिंग में क्या हुआ कि मान लो हमारा कोई टफ चैप्टर है, तो अब टफ चैप्टर है तो क्या होगा कि हम ट्रायल्स करते जाएंगे, ट्रायल्स करते जाएंगे, लेकिन वो चीज़ हमें धीरे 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 करके लर्न होगी, जिसकी वजह से स्टार्टिंग में जो शेप है वो हमें इस तरीके की दिखाई देती है। लेकिन अब एक बार हम उसके बेसिक्स को सीख गए तो क्या होगा कि हम कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को लर्न कर पाएंगे, जो कि हमारा ये हो गया मिडिल पार्ट। इसी तरीके से लेकिन अब जब ये चैप्टर हमारा एंड में पहुंचा, ठीक है, तो अब क्या होगा, एक तो हमारे मोटिवेशन में कमी आ जाएगी, एक हमारा उसमें से धीरे धीरे करके इंटरेस्ट कम होता चला जाएगा। तो होगा क्या, फिर से वही बात जो हमने अपने नेगेटिव एक्सेलरेशन कर्व में देखी थी कि अब टाइम के साथ साथ अब हमारे जो प्रयास है, जो हमारा टाइम है वो तो ज़्यादा लगेगा, लेकिन जो हमारी लर्निंग है वो धीरे धीरे कम होती चली चली जाएगी। क्यों? क्योंकि अब हम उस चैप्टर के एक तरह से हम कहें तो हाईएस्ट पॉइंट पर पहुँच चुके हैं। तो जनरली इस टाइप का जो कर्व होता है वो हमें कब देखने को मिलता है कि स्टार्टिंग में तो मान लो कि वो चैप्टर बहुत टफ था, लेकिन जब उस चैप्टर को हमने सीख लिया तो जो हमारी स्पीड थी उस चैप्टर को लर्निंग की वो बढ़ गई, लेकिन जैसे हम उसके एंड पे आए, जब हम उसके हाईएस्ट पॉइंट पर पहुंचे तो फिर से जो हमारी स्पीड है वो कम हो गई। तो इसकी वजह से जो शेप बनती है हमारी वो बनती है एस आकार की, इसीलिए इस कर्व को हमने एस शेप कर्व बोलते हैं या फिर कॉम्बिनेशन कर्व भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें हमें जो अभी हमने पिछले दो curves पढ़े उन दोनों की ही प्रॉपर्टीज़ देखने को मिलती हैं, इसलिए इसको हमने बोला कॉम्बिनेशन कर्व। I hope यहाँ तक आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी। अब हम चलते हैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक की तरफ जिसको हम बोलते हैं लर्निंग Plateau, यानी कि अधिगम पठार। तो अब देखिए स्टूडेंट्स, जितने भी अभी तक हमने Learning curves पढ़े तो उनके अकॉर्डिंग साइकोलॉजिस्ट ने ये रिजल्ट निकाला कि हमने Learning curves बना तो दिए, बट इसके अलावा भी कई सारी ऐसी चीज़ें जो कि इन curves में छूट गई। मतलब हमने देखा होगा कि हमारी क्लास में अगर ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स हैं तो उनका जो लर्निंग करने का तरीका होगा वो एकदम अलग होगा, ये तो आपने खुद भी फील किया होगा। तो अब जब सब बच्चों का लर्निंग करने का तरीका अलग होता है तो खाली हम उनको इन चार curves में डिफाइन नहीं कर सकते। तो ये जो curves हमें देखने को मिले इसमें आपको बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव यानी कि फ्लक्चुएशन देखने को मिल सकती हैं। तो इसीलिए उन्होंने क्या करा, एक जनरल लेके चले कि किस तरीके से ये जो लर्निंग होती है बच्चों की काम करती है। तो अब हमें उसी को डिस्कस करना है आगे चल के कि ये जो लर्निंग है ये किस तरीके से काम करती है और उसको हम ग्राफ पे किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, अब इन्होंने क्या करा कि जो हमारी लर्निंग की जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होती है, उन्होंने साइकोलॉजिस्ट ने इसको चार पार्ट्स में डिवाइड करने की कोशिश करी और समझाया कि जो बच्चे की लर्निंग होती है वो कुछ इस तरीके से काम करती है, जिसमें कि हमारा सबसे पहला पार्ट होता है Beginning spurt, यानी कि प्रारंभिक स्फुरण। अब इसमें होता क्या है, देखो जब कोई भी चैप्टर हमारे लिए नया होता है, कोई भी चीज़ हमारे लिए नई होती है, तो उसके लिए हमें क्यूरोसिटी रहती है, हम उसके लिए मोटिवेटेड रहते हैं, उस चीज़ में हमारा इंटरेस्ट बना रहता है कि पता नहीं हमें क्या अच्छा सीखने को मिलेगा, क्या नया सीखने को मिलेगा। तो उसकी वजह से होता क्या है कि चाहे चैप्टर हमारे लिए कितना भी टफ हो, ठीक है, तो भी हम क्या करते हैं कि उसको अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं, अटेंशन देके समझने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से जनरली क्या होता है कि जो हमारा लर्निंग ग्राफ होता है वो बिल्कुल इस तरीके से स्ट्रेट लाइन, यानी कि जो हमने देखा था अपना सबसे पहला ग्राफ लीनियर वाला, ठीक है, उसकी तरह काम करता है। इसके बाद क्या होता है, अब हमारा आता है मध्य स्फुरण, यानी कि Middle Spurt. इसमें क्या हुआ, देखो अब यहाँ पे क्या चीज़ें होती हैं, एक तो बच्चे का मोटिवेशन थोड़ा कम हो सकता है, अब हाई भी हो सकता है कम भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि बच्चे का उसमें कितना इंटरेस्ट बन पाया, क्योंकि अब हमने उस टॉपिक से रिलेटेड बेसिक चीज़ें तो हम सीख चुके हैं। अगर बच्चे का इंटरेस्ट उसमें बनेगा तो यहाँ से जो ग्राफ है हमारा वो ऊपर चला जाएगा, लेकिन अगर किसी बच्चे का इंटरेस्ट यहाँ पर नहीं बना या वो उसमें मोटिवेटेड फील नहीं कर रहा तो ये जो ग्राफ है हमारा नीचे चला जाएगा। तो इसीलिए इस पार्ट में जो मध्य स्फुरण वाला पार्ट है, जो Middle Spurt वाला पार्ट है, उसमें ये देखा गया कि हमें बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस देखने को मिलते हैं, मतलब कभी हमारा ग्राफ ऊपर, कभी हमारा ग्राफ नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे, इस तरीके से आपको बहुत सारे यहाँ पे फ्लक्चुएशंस देखने को मिल सकती हैं। तो अब यहाँ पे इस पार्ट में ज़रूरी है कि जो टीचर है वो बच्चों को मोटिवेट करता रहे, बच्चों को रीइंफोर्स करे ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि जो उसका इंटरेस्ट है उस लर्निंग के दौरान वो वहाँ पे बना रहे। लेकिन अब इसके बाद आता है हमारे पास यहाँ पे Plateau, यानी कि पठार, जो कि हमें मेन इंपॉर्टेंट समझना है, जहाँ से कि Plateau के बारे में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे भी गए हैं और आते भी हैं। तो देखो अभी Plateau क्या होता है, Plateau का मतलब होता है कि भाई बच्चा भी यहाँ पे मेहनत तो कर रहा है, बच्चा यहाँ पे ट्रायल्स तो कर रहा है, लेकिन स्टिल वो उस चीज़ से आगे ही नहीं बढ़ पा रहा। तो ये क्या पार्ट बन जाता है हमारा, ये वाला जो पार्ट है हमारा, ये बन जाता है Plateau. अब इस Plateau को बनने के अपने अपने कई कारण हो सकते हैं। क्या देखो, मान लो कि जो हमने कोई चैप्टर जब शुरू करा तो हमने उसको एक विधि सिखाई, बच्चे को कोई मेथड सिखा दिया कि हमें इस मेथड से आगे बढ़ेंगे इस चैप्टर में, लेकिन अब मान लो कि बच्चा उस मेथड से बोर हो गया या बच्चे को वो मेथड अब अच्छा नहीं लग रहा, बच्चे को उसमें अब इंटरेस्ट नहीं आ रहा, तो बच्चा क्या करेगा, उस मेथड को छोड़ के नए मेथड पे शिफ्ट होने की कोशिश करेगा। जैसे ही बच्चा ये काम करता है कि बच्चा एक मेथड से दूसरे मेथड की तरफ शिफ्ट करता है, तो हमारा ये पठार क्रिएट हो सकता है। देखो एक साइंटिस्ट थे हमारे पास, किस नाम के, रुक, आर यू सी एच, रुक, जिन्होंने बताया कि ये जो लर्निंग पठार है ये किन किन कारणों से बनता है। तो उन्होंने मेनली हमारे तीन कारण दिए थे, जिसमें से कि एक हमने देखा कि अगर बच्चा टर्म के बीच में या फिर चैप्टर के बीच में जब अपने मेथड्स को चेंज करने की कोशिश करता है तब ये पठार बन सकता है। दूसरा इन्होंने बोला कि जब बच्चे का जो इंटरेस्ट है अगर वो उस चैप्टर में से ख़त्म हो जाए, उस टॉपिक से ख़त्म हो जाए, तब भी ये लर्निंग पठार बन जाएगा। आप खुद सोच के देखो कि जब आपका इंटरेस्ट किसी चीज़ में से ख़त्म हो जाता है तो आप कितना भी कोशिश कर लो आप उसको सीख ही नहीं पाओगे चीज़ को। तो वही चीज़ है यहाँ पे भी कि Plateau जो होता है वो इस वजह से बनता है कि या तो उसमें बच्चे की इंटरेस्ट जो है वो ख़त्म हो गया हो, या फिर जिन्होंने तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न बताया, उन्होंने कहा कि बच्चे ने जो पीछे के पार्ट में, यानी कि जो इतने पार्ट में जो भी कुछ सीखा, जो भी कुछ अपने एक्सपीरियंसेस गेन करे, ठीक है, अगर वो एक्सपीरियंसेस किसी वजह से बच्चे के इस पार्ट में अगर काम नहीं आ पा रहे हैं, ठीक है, जो भी उसके पास्ट एक्सपीरियंसेस थे अगर वो अब काम नहीं आ पा रहे हैं, तो इसकी वजह से भी क्या हो जाता है, Plateau बन जाता है। इस Plateau का मेनली मतलब क्या है कि बच्चा कितनी भी कोशिश कर रहा है, बच्चा खूब कोशिश कर रहा है, लेकिन वो अपनी लर्निंग को किसी भी लेवल पर उस आगे मतलब उससे आगे नहीं ले जा पा रहा है। मान लो मैं कहती हूँ कि बच्चे की यहाँ पे अगर सेवेंटी परसेंट लर्निंग हो गई है तो बच्चा भी सेवेंटी परसेंट लर्निंग को सेवेंटी वन तक भी नहीं ले जा पा रहा है। इसी चीज़ को हम बोलते हैं पठार। जैसे कि हम लोगों ने देखा था वाइगोत्स्की साहब के केस में कि उन्होंने स्कैफोल्डिंग को समझाया, उन्होंने जेड पी डी को समझाया, तो वो यही काम था कि जो Plateau था, ठीक है, किस तरीके से इस Plateau को हम ओवरकम कर सकते हैं। भाई ये Plateau तो बन गया, लेकिन हमें इस Plateau को तो उठाना पड़ेगा ना बच्चे की लर्निंग को आगे बढ़ाने के लिए, तो वो काम हम कैसे कर सकते हैं या कौन बच्चे की हेल्प कर सकता है, वो सब हमने सीखा अपने जेड पी डी में या वाइगोत्स्की साहब की थ्योरी के द्वारा। अब ये जो लास्ट पार्ट आता है ये आता है हमारा एंड स्पर्ट, यानी कि अंतिम स्फुरण। अब इसमें क्या होता है कि जब बच्चे का यहाँ पे Plateau तो बन गया, लेकिन अब किसी ने उसकी स्कैफोल्डिंग कर दी, ठीक है, अब बच्चा जो है हमारा जेड पी डी में पहुँच चुका है, तो बच्चे को अब किसी की हेल्प चाहिए। अब जब बच्चे को वो हेल्प मिल जाती है तो फिर से ये जो हमारी बच्चे की लर्निंग है वो एक्सेलरेट हो जाती है और वो बढ़ जाता है। तो इस तरीके से कुछ जो बच्चे की लर्निंग होती है वो कुछ काम करती है। अब एक बार क्वेश्चन ये भी पूछा गया था कि क्या ऐसा पॉसिबल है कि एक ही चैप्टर के दौरान या एक ही टॉपिक के दौरान ये जो लर्निंग Plateau है ये बार बार बने, तो बिल्कुल पॉसिबल है। क्योंकि देखो आपने देखा होगा कि जब हम बड़ी क्लासेस में पहुंच जाते हैं, जैसे कि इलेवन ट्वेल्थ हो गया, ग्रेजुएशन हो गई, तो वहाँ पे कई बार ऐसा होता है कि हम एक चैप्टर में, हम एक टॉपिक के दौरान कई बार अटकते हैं। तो जब हम अटक गए तो समझ लीजिए Plateau बन गया। तो हो सकता है कि एक टॉपिक के दौरान या एक चैप्टर के दौरान कई बार हमें इस Plateau का सामना करना पड़े। तो I hope आपको ये जितने भी curves मैंने समझाए, जो ये लर्निंग Plateau समझाया, ये टॉपिक आपको क्लियर हुआ होगा, अच्छा भी लगा होगा। तो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को हिट कर दें ताकि आने वाले सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइम से मिलते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जहां पर हम अपनी थ्योरीज को स्टार्ट करेंगे। तब तक पढ़ते रहिए। All the very best.